नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, एक व्यूअर ने अपने घर का PLAN भेजा है। वे लिखती हैं, सर नमस्ते, अपना नाम लिखा है। हमने यूट्यूब पर आपकी सारी वीडियो देखी, बहुत अच्छी जानकारी, बहुत सरल शब्दों में समझाई, समझ आई। हम आपसे अपने घर के वास्तु को दिखवाना चाहते हैं। ये विलेज तिशोरा है, बिजनौर डिस्ट्रिक्ट, उत्तर प्रदेश में। हमारे पैतृक घर का नक्शा है जो हम अपने हाथ से बनाया है, बना पाए। इसमें बहुत सारे कोन बने हुए हैं। कभी इस घर में चार FAMILY रहती थी, आज ये बिल्कुल खाली है, सब इसको छोड़कर चले गए। पहले ये घर साउथ में कच्ची मिट्टी का बना हुआ था, आज से 22 साल पहले। मेरी शादी के बाद इस घर में बेटा हुआ, घर में ही बेटा हुआ। फिर हस्बैंड की गवर्नमेंट जॉब भी यहीं लगी। हम लोग करंटली देहरादून में रह रहे हैं रेंट पर। फिर 2011 में मेरे हस्बैंड को दो छोटे के दो छोटे भाइयों की शादी दो सिस्टर से हुई। उन्होंने एक सारे कच्चे घर को तुड़वाकर ये तीन रूम का निर्माण करवाया, पर इसमें शिफ्ट होने के बाद सब कुछ बर्बाद हो गया। छोटे भाई की वाइफ घर से चली गई, दूसरे भाई का भी घर में बहुत क्लेश है। चाचा ससुर ने बनाया था उनके लिए ये घर, वो भी कैंसर से डेथ में चले गए। अब ये सारा खाली हो गया है और हम लोगों के लिए मिला है, हम लोगों को के लिए मिला है। अब आप बताएं इसमें क्या किया जाए। ये रूम और गलत गेट ठीक है या कोई दोष है इसमें? अभी वेस्ट साइड जगह गेट है, सबसे डाउन है। हम लोग इस घर के बाद बेटे की FAMILY है, ब-, के बड़े बेटे की FAMILY है, बहुत परेशान रह रहे घर को लेके। अभी इसमें KITCHEN और TOILET बाथरूम बनाना चाहते हैं। इसमें ब्रह्म स्थान कैसे पता किया जाए ये भी बताएं, प्लीज़ मार्गदर्शन करें। अभी सेप्टिक टैंक घर के आगे मेन गेट के सामने है, जिसे हम क्लोज करने की सोच रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये उन्होंने अपने घर का PLAN भेजा है। ये पूरा पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ये पड़ोसी का घर है, ये पड़ोसी का घर है, इसका कोई रास्ता नहीं, ऐसा कुछ बात है। यहाँ इनका गेट है, सेप्टिक टैंक यहाँ पर है, ठीक है, पश्चिम में। और ये पश्चिम नैऋत्य हो गया, पश्चिम दक्षिण पश्चिम नैऋत्य, निर्माण कार्य यहाँ हुआ हुआ है। और ये हिस्सा उन्होंने जैसा बताया पूरा ढलान पर है यहाँ पर, ये हिस्सा ऊंचा है, ये हिस्सा बड़ा हुआ है। यूँ तो प्लाट शुभ है, शुभ इसलिए है कि इसका ईशान कोण बड़ा हुआ है। पर एक बात है, एक तरफ निर-, पश्चिम नैऋत्य इतना आगे बढ़ गया कि इसके आगे इस इस अच्छे होने का कोई फ़ायदा नहीं रहा। ये बहुत बड़ा दोष है, ठीक है ना। एक पंखे की तरह मकान का शेप हो गया एक, और ऊपर से फिर निर्माण कार्य यहाँ और दरवाज़ा उन्होंने यहाँ दे दिया। यहाँ का द्वार जो होता है ये यम का द्वार कहलाता है। ऐसे घरों में पुरुष मानसिक शारीरिक से परेशान रहते हैं, उनके साथ अनहोनी होती है। और यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे ढलान भी है, मतलब ये हिस्सा ऊंचा हुआ है, यानी यहाँ ढलान है तो हिस्सा ऊंचा है, ईशान ऊंचा हो गया और यहाँ सेप्टिक टैंक आ गया। तो जो कैंसर है, मेरा वीडियो है इसके ऊपर कि कैंसर होने पर क्या दोष होते हैं। कैंसर जब भी होगा और उसमें मृत्यु हो जाए, मतलब कैंसर ज़्यादातर मृत्यु होती है देखने में आया, पर जो भी है कैंसर, उस केस में दो दोष होना जरूरी है, या अनहोनी हुई तो उस दो दोष में एक नैऋत्य कोण में खराबी होगी, एक ईशान कोण में खराब होगी, वो दोनों खराबी यहाँ पर है एक। और फिर जो निर्माण हुआ है तो उसमें निर्माण, अब इसमें सेप्टिक टैंक भी यहाँ बना है और ये TOILET है। अच्छा, अब रही कि अब ऐसी जगह पर इधर इसके कारण घर के पुरुषों को दिक्कत आती है, इसलिए एक भाई की बीवी छोड़ के चली गई और दूसरे भाई का क्लेश चल रहा है। वो पहले से सुखी थे तो उनका घर यहाँ बना हुआ था दक्षिण में, जैसा उन्होंने लिखा, कच्चा घर, कच्चे पक्के फर्क नहीं पड़ता, यहाँ घर बना हुआ था तो जीवन सरल चल रहा था, जहाँ तरक्की हुई सब कुछ अच्छा हुआ। उसके बाद जो अब उन्होंने करा है इस कारण सब हो रहा है। उनको सबसे पहले सेप्टिक टैंक तो बंद कर ही देना चाहिए। ये द्वार जो है अब इसको इनके पड़ोसी का घर है, इसको कम से कम यहाँ ले आए, इसको यहाँ ले आए। और इसके बाद ये निर्माण रख सकते हैं और इसकी यहाँ की मिट्टी खोदें, या इसको इससे मिट्टी भर के इसको, इसको इससे ऊंचा कर दे और ये हिस्सा नीचा हो जाए, और यहाँ पर कोई एक टैंक वैंक बना दे, ठीक है। और सेप्टिक टैंक बना तो यहाँ बना दे सेप्टिक टैंक, नहीं तो यहाँ बना दे सेप्टिक टैंक नया, एक अंडरग्राउंड वाटर टैंक यहाँ बना दे, तो इनको कुछ राहत मिल सकती है। राहत मिल जाएगी, पक्की बात है, राहत मिल जाएगी। फिर भी एक दोष तो रहेगा। अभी जो है, जो पंखा शेप वो तो अपनी जगह है ही, और या फिर ये करें कि इस हिस्से का ऐसे ही रहने दें, ये पूरा तोड़ना पॉसिबल नहीं होने तो यहाँ पर ये ला के गेट यहाँ बना दे, जगह को बोलते सरकारी जैसा कर दे, उसको पैसेज जैसा बना दे, और यहाँ गेट का घर इतने हिस्से में फिर निर्माण कार्य कर लें तो, तो एकदम अच्छा हो जाएगा। पर अभी इनको यहाँ मिट्टी डाल के इसको ऊंचा करना चाहिए, इधर की मिट्टी खोदना चाहिए, इस सेप्टिक टैंक को बंद करना चाहिए, ये दरवाज़ा इधर करना चाहिए, सेप्टिक टैंक यहाँ बनाएं तो यहाँ बनाएं और अंडरग्राउंड वाटर टैंक यहाँ बनाएं, तो निश्चित इनको राहत मिलेगी, ये तय बात है। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। नमस्कार।